स्वागत है दोस्तों आप सबका आज की इस धमाकेदार video में। इस video में हम बात करने वाले हैं LJU vs ZAS के क्रिकेट मैच के बारे में। सो यहाँ पे dream11 team में आपको कौन से खिलाड़ी लेने हैं, कौन से 11 प्लेयर पे आपको दाव खेलना है, किसे कैप्टन बनाना है, किसे वाइस कैप्टन बनाना है और ओवरऑल कितने ऑलराउंडर आपको अपनी टीम में लेने हैं, सब कुछ आपको इस video के अंदर डिटेल में पता चलेगा। तो video को बिना स्किप के पूरा एंड तक देखिएगा। सो दोस्तों मैं आपको बता दूं, सीरीज चल रही है यूरोपियन क्रिकेट सीरीज क्रोएशिया 2023 और इस सीरीज का ये 45वां मैच है जो कि आप देख सकते हो LJU vs ZAS के बीच में खेला जाएगा। मेलाडोस्ट क्रिकेट ग्राउंड ज़ाग्रेब में ये मैच खेला जाएगा। अब यहाँ पे मैच की जानकारी आप देख सकते हैं, लजुबलजाना वर्सेज ज़ाग्रेब सेकोल के बीच में ये मैच होने वाला है। 3 नवंबर 2023 को, यानी कि आज के दिन 1 बजे मेलाडोस्ट क्रिकेट ग्राउंड ज़ाग्रेब में ये मैच खेला जाएगा। अब यहाँ पे पूर्व अवलोकन अगर अपन इस मैच का देखें तो LJU ने इस श्रृंखला में 14 मैच खेले और वे फिलहाल अंक तालिका में दूसरे स्थान पर हैं, जबकि ZAS ने भी इस श्रृंखला में 14 मैच खेले लेकिन वे वर्तमान में अंक तालिका में तीसरे स्थान पर है। सो यहाँ पे ये अंक तालिका बताई गई है यूरोपियन क्रिकेट सीरीज क्रोएशिया की। अब पिच रिपोर्ट की बात करते हैं तो म्लाडोस्ट क्रिकेट ग्राउंड ज़ाग्रेब में विकेट पर बल्लेबाजी बिल्कुल भी आसान नहीं है, गेंदबाजों को यहाँ पे ज़्यादा मदद मिलेगी। पिछले 43 मैचों में इस मैदान पर पहली पारी का औसत स्कोर 86 रन है। इस मैदान पर पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने अपने 70% मैच जीते हैं। दोनों टीमों की नज़र पहले बल्लेबाजी करने पर ही होने वाली है। इस मैदान पर तेज गेंदबाज काफ़ी सफल है। हमारा सुझाव है कि आप अपनी टीम में अधिक से अधिक तेज गेंदबाज चुनें। सीधे मुकाबलों की बात करें तो इन दो टीमों के बीच खेले गए 8 मैचों में ज़ाग्रेब सोकोल ने 5 और LJU ने 3 मैच खेले, 3 मैच जीते। दोनों टीमों में के अब तक अपनी अपनी टीमों के लिए सबसे ज़्यादा फैंटेसी अंक अर्जित किए। अब 3 बल्लेबाज और विकेटकीपर मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। पहला है राशिद हाशमी, 5 मैच खेले 52 रन बनाए। दूसरा है रोमनजोत सिंह, 5 मैच खेले 82 रन इन्होंने बनाए। तीसरा है दिनेश करूपासामी, 5 मैच खेले 2 रन बनाए और 7 विकेट इन्होंने लिए। अब 3 गेंदबाज यहाँ पे मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। थुंड्रू ओमकारनाथ 3 मैच खेले इन्होंने 2 रन बनाए और 6 विकेट भी इन्होंने निकाले। दूसरा प्लेयर है ओमराज, इन्होंने 4 मैच खेले 12 रन बनाए और 1 विकेट निकाल दिया है। तीसरा प्लेयर है अभिलाष पराकलम, 4 मैच खेले इन्होंने 3 रन बनाए और 3 विकेट ये निकाल चुके हैं।
अब बात करते हैं तीन ऐसे ऑलराउंडर खिलाड़ियों की जो कि पूरी टीम का पासा पलट सकते हैं मैच के दौरान। सो देखिए, इजाज अली, इन्होंने तीन मैच खेले, उनचालीस रन बनाए और पांच विकेट लिए। दूसरा है गुरप्रीत सिंह, इन्होंने तीन मैच खेले, इकसठ रन बनाए और दो विकेट लिए। तीसरा है अमन चौबे, इन्होंने तीन मैच खेले, बत्तीस रन बनाए और दो विकेट इन्होंने लिए। अब बात करते हैं कप्तान और उपकप्तान के सुझाव की। तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख ही पा रहे हो, हमारे सामने मल्टीपल ऑप्शन अवेलेबल है, बट आप यहाँ पे जो देख सकते हो गुरप्रीत सिंह को कैप्टन के तौर पे या फिर एजाज अली या फिर आप अमन महेश्वरी के साथ भी जा सकते हो। सो, ये वो खिलाड़ी है जो रन भी अच्छा बनाते हैं और विकेट भी अच्छा निकाल रहे हैं। सो, जितना हो सके कप्तान उपकप्तान ऑलराउंडर को सिलेक्ट करिएगा, ताकि अगर उसकी बल्लेबाजी ना भी चले तो गेंदबाजी में वो अच्छा प्रदर्शन आपको दिखा पाए। अब दोनों टीमों के स्क्वाड की बात करते हैं तो जैसा कि आप देख रहे हो, जैगग्रेब सोकोल का स्क्वाड आपके सामने है। LJU का स्क्वाड भी आप इजीली यहाँ पे वॉच आउट कर सकते हो। अब यहाँ पे मैं आपको फैंटेसी टीम बता देता हूँ, राइट। तो विकेट कीपर के तौर पे आपको लेना है रमनजोत सिंह और दिनेश मातला को। बल्लेबाज के तौर पे आप रंजीत कुमार मुरुगान को ले सकते हो। ऑलराउंडर के तौर पे इजाज अली, गुरप्रीत सिंह, अमन चौबे, दिलीप पेलेकोंडा, सुखविंदर पाल, इनको लेना है। गेंदबाज के तौर पे आप थुंडुरु ओमकारनाथ, ओमराज और सुरेश सनमुगम को ले सकते हो। कप्तान आप रमनजोत सिंह को बना सकते हो और उपकप्तान के लिए सुखविंदर पाल बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। सो दोस्तों, ये पूरी फैंटेसी टीम थी जो मैंने यहाँ पे बनी बनाई आपके साथ डिस्कस की। इसके अलावा इस मैच के रिगार्डिंग हर एक अपडेट मैंने यहाँ पे आपके साथ शेयर किया। कौन से खिलाड़ी को लेना है, कौन से खिलाड़ी को नहीं लेना है, सब कुछ आपको पता चल चुका है। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर एक फैंटेसी मैच के बारे में जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। Thanks for watching.